Tata Motors के दिवानों Tata Motors आप सभी के लिए लेकर आने वाली है अपनी सबसे बहत्री और लेटिस गाड़ी का नया मोडल जिस गाड़ी का भारती गरा को आप लंबे समय से इंतिजार कर रहे थे तो Tata Motors तेरश की सबसे बहत्री कार निर्माता कंपनी अब तयार है अपनी बहतरिन गाड़ी के लॉंच के साथ अपरेल के आने विले इस शांदर महीने में जिहां दोस्तो टाटा का नया मोटल टाटा नैनो अफ फिर से भारते सडकों पर लॉंच होने के लिए तयार हो चुका है जिहां दोस्तो ये गाड़ी काफी लंबे समय से सुर्ख्यों में बनी हुई थी और लोग इस काड़ी के लॉंच का काफी बेसबरी से इंतिजार भी कर रहे है तो आपकी इंतिजार की गड़िया अब खतम होने वाली है कुछ ही हफतों में जिहां दोस्तो टाटा मोटर्स लेकर आने वाली है अपनी और से एक नई माइक्रो सेवी जो की बताया चारा है टाटा नैनो का यी रिप्लेस्मेंट आप कह सकते है मगर एक नए नाम के साथ और एक नए अंदास में इस कारी की शुरुवाती कीमत अब 3-4 लाक रुबे अनुमान लगा सकते है जो की भारती गराहक के लिए इस काफे ज़्यादा शांदार और बजट फ्रेंडली कार के तौर पर ये गाड़ी बताए जारी है ये मिड रेंज वाले गराहकों के लिए लॉंच करी जाएगी टाटा मोटर्स की आने वाली के नई माइक्रो स्थीवी कंपनी के लेटेस न्यू प्लैटफों पर बेश्ट रहीगी जिसमें आपको गाड़ी के डिसाइन काफी जाद अनोखे इस पारी देखने को मिलेंगे और एक कॉंपेक्ट लुक में आपको गाड़ी में स्थीवी की फील देखने को मिलेगी साथ ही साथ गारी में आपको涉चर 23 के लेटर्स टेकनोजी फीचर से लेस वाला नया इंटिरियर मिलेगा जो कि प्रीमियम क्वालिटी फीचर से लोड रहेगा और सबसे बहतिन बाद बताई चारी है गारी का PFORMANC वाला इंजन जो कि आपको PFORMANC तो देखा ही इस गाड़ी में आपको चबरदस TNG प्लस इंजन का देखने को मिलेगा जो कि मालेज भी शांदार देगा साथ ही दूसरी और आपको गाड़ी का फुल इलेक्ट्रिक बिरिंट मिलेगा जो कि चबरदस इलेक्ट्रिक मोड के साथ आएगा गाड़ी लॉंच होता ही ओटो मोबाइल सेक्टर में धूम बचाने वाली है अगर हम बात करते हैं गाड़ी के डिजाइन और स्पेसिफिकेशन की तो गाड़ी को एक माइक्रो सेवी लुक में लॉंच करा जाएगा जो काफी ज़ाद सेवी की फील और एक स्पोर्टी प्रीमियम लुक में नज़र आएगी गाड़ी के फ्रंट में आपको दोस्तो प्रोजेक्ट एली हेडलेंट का क्लस्टर यूनिट सेटप देखने को मिलेगा जिसमें आपको टाता का नया क्रोम लोगो टाता का नया क्लोसी ब्लैक टाइगर नौच फ्रंट ग्रिल एक फ्रंट से नया प्रीमियम लुक देगा रेस साइट पे आपको कनेक्टिड एलीडी टेल लाइट का सेटप टाता नैनो की बड़ी सी क्रोम बेचिंग में नज़र आएगा वह साइट पोरफाइल में गारी में आपको 13 इस तक के अलोई बीस मिलने वाले है तोकि गारी को ओवरोल वाइस काफी चादा शानदार और एक शानदार नया लुक दे रहे है ये गारी नए डूल टोन कलर आप्शन्स में नज़र आईगी जिसमें आपको इलेक्ट्री को और भीम चबरदस स्पोर्टी ग्राफिक्स और फ्रीमियम लुक गारी को एक शानदार और एक बीड में अलग बनाता है गारी रोड पे चलते वे भारतियों को काफी पसंद आएगी और गारी की रोड प्रेसेंस काफी चाहता अजमतार खबरों में समझा रही है अगर हम बात करें गारी के इंटीर फीजर्स की तो कारी में आपको चबरदस छोटी होने के बावजूद भी बहतर स्पेस और फाइफ सीटर सिटिंग कैपिसिटी नजर आएगी जिसमें आपको अज़ेस्टिबल सीट्स, आटोमेटिक सीट बेल रिमाइंडर्स और डूल टोन इंटीरियर मिलेगा साथ ही सबसे बहतरी बात तताई चाहरी है गारी का लेटेस्ट टेकनोजी वाला टैशबोर जिसमें आपको टाटा मोटर्स का लेटेस्ट पावर स्टेरिंग वील, आटोमेटिक एसी और हर्मन का हैड़ अप डिस्प्लेय मिलेगा जो कि 15 इंच की टस्क्रीन के साथ 20 प्लस कनेक्टिट फीचर से लोट रहेगा इतनी गारी में आपको आटोमेटिक साउंड सराउंड सिस्टम हर्मन के स्पीकर के साथ रहेगा टाटा मोटर्स की गाड़िया सेफटी में भी 5 स्टार स्टार रेटिंग जो कि 4 एर बैक्स, 2 कैमरा, चबर्दस ABS, EBD परफॉर्मन के साथ लेटेस्ट टेकनोलोजी फीचर से लोट रहेगी जो कि आपके सफर को सेफ और आपके टाटा मोटर्स की इस नई गाड़ी के इंटीर को काफ़ी प्रीमियम और एक शांदा लुक में नया अंदास में दे रही है अगर हम गाड़ी के परफॉर्मनस पर आते हैं तो टाटा की आने वाली गे नई SUV परफॉर्मनस में काफ़ी तमदा रहेगी इस गाड़ी में आपको टाटा मोटर्स का लेटेस नेक्स जेन 1.5 लीटर का नेच्वल एस्पिरिटिट पेट्रोल पर सी एंजी इंजन मिलेगा चो की 120 HP की पावर और टेट सु अनम तक का टॉक चनलेट कर सकता है इस गाड़ी दोस्तो चबरदस ओटोमेटिक केरफॉक्स और फेक्टरी फिटिट सी एंजी ट्विन सिलेंडर किट के साथ 30-35 एंपियर तक का अराम से भातिये सड़को पार माईली स्तेपाने में सक्षम होगी साथ ही गाड़ी का दूसरा इलेक्ट्रिक मोड भी रहेगा चो कि एक चार्ज पर एक घंटे में आपको दोस्तो 100 किलोमेटर तक की रेंज एक घंटे में ही चार्ज पर दे देगा ये गाड़ी दोस्तो बहारती बजार में चल दी लॉंच होने के लिए तैयार हो रही है